Hi beautiful angels, welcome to the divine family. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। मेरा नाम है Renu और मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए एक और सैंड रीडिंग जिसका टॉपिक होने वाला है नेक्स्ट सेवन डेज। तो इससे पहले कि सैंड रीडिंग को स्टार्ट करें, मैं अनाउंस करना चाहती हूँ मेरा मैजिकल ग्रेटिट्यूड वर्कशॉप 28 डेज़ की वर्कशॉप है। अपने सबकॉन्शियस माइंड को की क्लिनजिंग के लिए, हीलिंग के लिए और अपनी पॉजिटिविटी और ब्लेसिंग्स को के साथ कनेक्ट होने के लिए ये वर्कशॉप आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी और ये शुरू हो रही है थर्ड बैच तेरह फरवरी को। और अगर आप कनेक्ट करना चाहते हैं आर्कएंजल माइकल की एनर्जी के साथ अट्यून होना चाहते हैं तो ये अट्यूनमेंट वन वीक की workshop shield of archangel Michael attunement start हो रही है ग्यारह फरवरी को, जो वन वीक की वर्कशॉप होगी। और मैं ऑनलाइन आपको जूम पर अट्यूनमेंट देने वाली हूँ। तो अगर आप इन वर्कशॉप्स में इंटरेस्टेड हैं तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल एड्रेस हमेशा ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होता है। तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग से। नेक्स्ट सेवन डेज कैसी रहेंगी एनर्जीज, क्या है मैसेजेस और कृष्णा मैसेजेस, इंसेस्टर्स मैसेजेस हम लोग देखेंगे यहाँ पर। आप बहुत सुंदर लगने वाले हो <laughs> और बहुत सुंदर लग रहे हो अभी भी। आपको बहुत सारी क्लैरिटी मिलने वाली है। ये किसी भी सिचुएशन, पर्सन के बारे में कुछ भी हो सकता है। आपकी अपनी स्पिरिचुअल लाइफ के बारे में, अपने गिफ्ट्स के बारे में बहुत कुछ आने वाले समय में क्लैरिटी मिल सकती है। ये किसी तरह के राज भी हो सकते हैं, जो किसी तरह के you know secrets भी हो सकते हैं जो आपके पास आने वाले हैं अगले सेवन डेज के लिए। सेवन डेज में आप बहुत बिजी रहने वाले हो, या तो आप बहुत ज़्यादा घर पे काम कर रहे हो, क्लीनिंग, डी क्लटरिंग, या फिर आप वर्क प्लेस पर आपको काफ़ी बिजी रहने वाले हो। तो ये you know जहाँ पर भी आप आपके साथ रेजोनेट होती हैं ये एनर्जीज, आप बिजी रहने वाले हो।
कुछ लोगों के लिए ये जेलसी कह सकते हो, ये कुछ लोगों को ये पसंद नहीं आ रहा कि आप तेज़ी से आगे बढ़ रहे हो, तेज़ी से ग्रो कर रहे हो। आ, कुछ लोगों के लिए होगा ये मैसेज, तो आप लोगों को पता होगा कि कौन है ऐसे लोग जो ये, जिनको ये पसंद नहीं आ रहा कि आप तेज़ी से आगे बढ़ रहे हो, ग्रो कर रहे हो। कुछ डेस्टिनी के मैसेजेस हैं यहाँ पर, आपकी डेस्टिनी में क्या लिखा है, ये कुछ किस इस तरह के आपको क्लैरिटी मिल सकती है। आप हो सकता है कि आपकी इंट्यूशन वो सब मैसेजेस को चैनल कर पा रही है, या फिर आप कहीं किसी की टैरो रीडिंग देख रहे हो या कुछ इस तरह से आपको इन्फॉर्मेशन मिल रही है कि आपकी डेस्टिनी में क्या लिखा हुआ है। आ, <laughs> मैंने काफ़ी देर पहले ये शायद दो ढाई साल पहले मैंने ये बनाई भी थी <laughs> वीडियो भी बनाई थी इसके ऊपर, तो कि आपकी डेस्टिनी में क्या लिखा है जो आपको मिल के रहेगा। तो इस तरह की कुछ इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच सकती है। रियलिटी में भी कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन आपके पास पहुंच सकती है जो आपको शायद सरप्राइज़ करने वाली है। I don't know ये किस तरह की इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर, आ, किस तरह की क्लैरिटी आपको मिलने वाली है जो आप सरप्राइज़ होने वाले हो। जैसे कोई बिलीव नहीं कर पा रहा कि ऐसा उसके साथ हो रहा है। वाह, तो किसी को बिलीव करना मुश्किल हो रहा है यहाँ पर। आ, कुछ इस तरह की चेंजेस आ रही हैं, चेंजेस आ रही हैं, ट्रांसफॉर्मेशन आ रही हैं आने वाले 7 दिनों में कि आपको कुछ शॉक कर देंगी, सरप्राइज कर देंगी, अनबिलीवेबल होंगी वो, आ, आप विश्वास नहीं कर पाओगे। कुछ इस तरह की चेंजेस मुझे यहाँ पे लग रही हैं। अगले 7 दिनों में आपका कोई ट्रिप बन सकता है, चाहे वो ट्रिप छोटा सा ही क्यों ना हो कुछ दिनों का, लेकिन आप कहीं घूमने जा सकते हो। और मुझे ये सुन रहा है कि ये सुकून भरा होगा, क्योंकि शायद आप काफ़ी देर से कहीं निकले नहीं हो, कहीं गए नहीं हो, तो चाहे आप सुबह जाएं शाम को आ जाएं, लेकिन ये आपको ये ट्रिप जो है काफ़ी सुकून देगा। तो कहीं भी आप प्लानिंग कर रहे हैं या कईयों के लिए ये एकदम से बन जाएगा, you know, अचानक से अचानक से आपका ये प्लान बन जाएगा कि चलो घूमने चलते हैं, और कुछ लोग प्लान करके जा रहे हैं।
आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स का हल मिलने वाला है, आपको काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स का आपको सोल्यूशन मिलने वाला है। जो जिन प्रॉब्लम से, चैलेंजेस से आप राइट नाउ जूझ रहे हो, जो चैलेंजेस अभी राइट नाउ आप अपनी लाइफ में फेस कर रहे हो, उनकी, उनके काफ़ी प्रॉब्लम्स के आपको सोल्यूशन मिलने वाले हैं। मुझे ये सुन रहा है आपकी कही हुई बातें किसी को याद आने वाली हैं। I don't know ये मेमोरीज हैं या शायद कोई पछता रहा है किसी बात के ऊपर, कोई रिग्रेट कर रहा है तो वो याद कर रहा है कि हाँ आपने ऐसा बोला था। आप किसी को कह रहे हो कि हाँ आपने ऐसा बोला था, वैसा ही हुआ, या कोई आपको कह रहा है, ऐसी कुछ मुझे यहाँ पर मैसेजेस मिल रहे हैं। पास्ट की कुछ बातें हैं यहाँ पर, कुछ रियलाइजेशंस हैं, तो वो रियलाइजेशन आपके लिए हो सकती हैं, दूसरों के लिए हो सकती हैं, तो कोई रियलाइज़ कर रहा है यहाँ पर। जैसे आपने, वो कह रहे हैं कि आपने ऐसा कहा था और उन्होंने कहना नहीं माना आपका, तो अब वो रियलाइज़ कर रहे हैं कि उन्होंने कुछ गलती की है, इस इस तरह से कुछ इस तरह की यहाँ पर सिचुएशन है। कोई आपकी लाइफ में वापस आ सकता है, ये पर्सन हो सक पर्सन ही मुझे लग रहा है कि कोई वापस आ रहा है। ये आपके एक्स हो सकते हैं, ये आपका पार्टनर, ये आपके बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड, ये आपके आ, कोई फ्रेंड, तो बच्चे, सोलमेट, कोई भी हो सकता है, रिलेटिव, कजन्स, फ्रेंड्स, कोई भी, राइट। कोई वापस आ रहा है।
मुझे कोई गाना ऐसा <laughs> सुन रहा है, लगन लगी मुझे लगन लगी, वो गाना आपने सुना होगा। तो कोई इस तरह से कोई गीत, ये गाना गा रहा है, गुनगुना रहा है कोई, शायद कोई प्यार में है, लव में ऐसा कर रहा है, या किसी के किसी के वापस आने की खुशी में ये गाना गाया जा रहा है। I don't know, कुछ इस तरह की प्यारी सी लविंग सी एनर्जी है यहाँ पर। जब हम प्यार में किसी और के लिए गाना गाते हैं तो वो मुझे यहाँ पे एनर्जी लग रही है। किसी सिचुएशन में आप किसी फ़ायदे में रहने वाले हो, कोई बेनिफिशियल यहाँ पे आपको कोई बेनिफिट्स आपकी तरफ आ रहे हैं। I don't know ये मनी के लिए हैं या आ, आपको एकदम से कुछ आ, मनी का वो हो रहा है या इनहेरिटेंस आ रही है, कुछ इस तरह की एनर्जी है यहाँ पर। आप किसी संकट में, किसी उलझन में थे, आप उसमें से बाहर निकल सकते हो, क्योंकि डिवाइन किसी ना किसी तरह की आपकी तरफ हेल्प भेज रहे हैं जो उसमें से आपको निकाल लेगा। तो ये मुझे लगता है कि मैसेज जो मैंने आपको दिया कि करंट सिचुएशन अगर कोई ऐसा चैलेंज चल रहा है तो उसमें से आपको बाहर निकाल लिया जाएगा। ये सेम मैसेज हो सकते हैं कि आ, किसी की हेल्प से या आपको कोई ना कोई सोल्यूशन दे दिया जाएगा, एक क्लैरिटी दे दी जाएगी ताकि आप उस सिचुएशन में से बाहर निकल सको। आने वाले 7 दिनों में आपकी हेल्थ बेटर होने वाली है। अगर कुछ दिनों से आपकी स्ट्रेसफुल मेंटल मुझे ज़्यादा लग रही है, मेंटली थोड़ी हेल्थ जो है आपकी ठीक नहीं थी, बैलेंस नहीं था या किसी बात का स्ट्रेस हो रहा था, तो वो आप रिलीज़ करने वाले हो इन आने वाले 7 दिनों में, जिससे आपको हेल्थ वो लगेगी और आप अपने आप की भी बेटर केयर करने वाले हो। यहाँ पे मुझे ये भी मैसेज मिल रहा है कि सेल्फ केयर आप करने वाले हो या ऑलरेडी आपने स्टार्ट कर दी है, कुछ ना कुछ आप ऐड कर रहे हो, चेंजेस कर रहे हो अपने खाने पीने, डेली रूटीन में, एक्सरसाइजेज में, कुछ ना कुछ आप चेंजेस कर रहे हो, उससे आप बेटर हेल्थ को मैनिफेस्ट कर रहे हो यहाँ पर।
अगर आप करियर के बारे में कंसर्न हो तो बेटर अपॉर्चुनिटीज़ आपकी तरफ आ रही हैं करियर में। किसी का कोई बड़ा साइकिल हेल्थ से रिलेटेड, करियर से रिलेटेड अगर कोई था, किसी का करियर में हो सकता है कि कोई ऐसा रुका हुआ, कोई ऐसा पीरियड चल रहा था आपका, डाउन पीरियड, वो ख़त्म होने वाला है और ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है, ये मुझे सुन रहा है। और साथ में हेल्थ से भी रिलेटेड हो सकता है कि अगर आपकी हेल्थ काफ़ी देर से आ, ठीक नहीं थी, कुछ इशू होते हैं ना, कोई एक इशू की वजह से काफ़ी देर तक वो इशू चलता रहता है हेल्थ से रिलेटेड, तो वो आपका कोई साइकिल, क्योंकि वो शायद कार्मिक थे, कुछ चीज़ें आपको you know सिखा के गई होंगी, अपनी बेटर केयर करना या कुछ भी ऐसा, अपने मनी की केयर करनी, बेटर वे में उसको यूज़ करना, कुछ भी जो भी आपको लगा हो कि वो क्या लेसन्स, उसमें से लेसन ज़रूर सीख के आपको फॉलो अप करने की ज़रूरत है आने वाले अब नए साइकिल्स में, तो ताकि वो वापस से कोई भी ऐसा साइकिल आपको कर, कर्मा का रिपीट ना करना पड़े। तो हमेशा ही ये वो होता है सजेशन, किसी भी आपका एक छोटा साइकिल चल रहा था या बड़ा साइकिल चल रहा था, जो भी हो रहा था, ताकि वो जो लेसन सिखा के गया, वो जो सिचुएशन थी, वो समय था, आपको जो भी लेसन सिखा के गया, हमेशा उसको ध्यान में रखिए, उसको लेसन्स को फॉलो कीजिए। तो किसी का हेल्थ में, करियर में जो भी आ, मुश्किल समय चल रहा था, उसकी पीरियड की एंडिंग हो रही है यहाँ पर। आप कुछ नया करने के लिए नई अपॉर्चुनिटीज़ को मैनिफेस्ट कर पा रहे हो अपनी लाइफ में। ये अपॉर्चुनिटीज़ आपकी स्पिरिचुअल लाइफ के से रिलेटेड भी हो सकती हैं। स्पिरिचुअल लाइफ में आप आगे बढ़ रहे हो, किसी तरह की स्टकनेस थी लेकिन उसमें से निकल रहे हो आप। यहाँ पे मुझे नाइट ऑफ वॉन्ड की भी एनर्जी, तेजी, पैशनेट एनर्जी, फास्ट एनर्जी और you know ऑब्स्टिकल्स को रिमूव करते हुए और हाई वाइब्रेशन की एनर्जी भी मुझे यहाँ पे लग रही है। नाइट ऑफ वॉन्ड्स की जो हाई वाइब्रेशन एनर्जी होती है वो मुझे लग रही है यहाँ पे नेक्स्ट सेवन डेज़ के लिए। अब आपके घोड़े जो हैं वो दौड़ते हुए फास्ट एनर्जी रहेगी आपकी, पैशनेट एनर्जी, और कईयों की बहुत ज़्यादा क्रिएटिव एनर्जी भी मुझे यहाँ पे लग रही है। क्रिएटिविटी हाईलाइटेड रहेगी आपकी, आप काफ़ी आइडियाज़ आपको मिलने लगेंगे जो आपको फॉलो करने हैं, अपने एक्शन लेना है अपनी क्रिएटिविटी में।
फिर से काफ़ी यू नो पैशन आता हुआ, वापस आता हुआ आपकी लाइफ में और सैडनेस को दौड़ाता, पीछे छोड़ता हुआ वो मुझे लग रहा है कि पैशन वापस आ रहा है आपका लाइफ को लेकर और किसी तरह की सैडनेस को भी आप पीछे छोड़ रहे हो। आने वाले 7 दिनों में आप बहुत ज़्यादा क्लीनिंग, डीक्लटरिंग अपने आसपास जोश में रहोगे, आप एनर्जेटिक रहोगे कि आप तो दिल करेगा कि ये भी क्लीन कर दें, वो भी क्लीन कर दें। तो उस तरह की काफ़ी सारी क्लीनिंग, डीक्लटरिंग करके आप अपने आप को हाई वाइब्रेशन के साथ जोड़ोगे, क्योंकि आप स्पेस बना रहे हो, स्पेस क्रिएट कर रहे हो न्यू एनर्जी के लिए, हेल्दी एनर्जी के लिए मुझे लग रहा है। <laughs> I don't know ये वर्ड भी होता ही नहीं हेल्दी <laughs> ये मतलब पॉजिटिव एनर्जी के लिए जब हम लोग जगह स्पेस क्रिएट करते हैं, राइट। मेंटली आप काफ़ी पीस और कामनेस को मैनिफेस्ट कर रहे हो आने वाले 7 दिनों में। आप फील करोगे कि आप कामनेस में हो, अगर चीज़ें आपके अकॉर्डिंग नहीं भी हो रही हैं कुछ चीज़ें, लेकिन आप कहीं ना कहीं रिलीज़ कर रहे हो, लेट गो कर रहे हो। तो वो जो मैंने पहले मैसेज दिया आपको मेंटल हेल्थ से, तो शायद इसीलिए था क्योंकि अब आप चूज़ करोगे कि मुझे टेंशन नहीं लेनी है, अपनी पीस और कामनेस से जुड़े रहना है। उस वजह से आप मेंटली अपने आप को ज़्यादा टॉर्चर और परेशान नहीं करोगे, कोई स्ट्रेस नहीं लोगे। आराम से अपना खाया पिया, एंजॉय किया, क्लीनिंग की, अपने काम किए और आराम से सोने चले गए। तो ज़्यादा यू नो स्ट्रेस नहीं लोगे तो अपने आप मेंटल हेल्थ तो बेटर हो ही जाएगी, राइट। तो कहीं ना कहीं आप अपने आप को प्रेजेंट मोमेंट और पीस में चूज चूज़ करोगे अगले 7 दिनों में। करियर में आपके डेफिनेटली ग्रोथ है यहाँ पर, डेफिनेटली कोई ना कोई अपॉर्चुनिटीज़ भी और साथ में नए आइडियाज़ भी मुझे आते हुए आपकी तरफ लग रहे हैं। और जिनके ऑलरेडी काम यू नो ऑलरेडी बिजनेस है या कोई भी काम है, आप उसमें अपग्रेडिंग करते हुए भी नज़र आ रहे हो। जैसे कोई किसी तरह की चेंजेस कर रहा है अपने वर्क प्लेस पर, चाहे वो सिंपल क्लीनिंग डिक्लटरिंग ही क्यों ना हो, थोड़ा सा वास्तु करना, यू नो इस तरह की चाहे छोटी छोटी चीज़ें ही क्यों ना हो, लेकिन डेफिनेटली आप कुछ चेंजेस करते हुए मुझे नज़र आ रहे हो अपने वर्क प्लेस पर। यू नो चीज़ों को क्लीन करना, डीक्लटरिंग करना, जो नहीं चीज़ें चाहिए उनको फेंक देना या डोनेट कर देना, इतने से या ऑर्गेनाइज करना, बेटर ऑर्गेनाइज करना अपने प्लेस को, स्पेस को, वही आपकी एनर्जी में चेंज ले आता है। थोड़ी सी एफर्ट्स लगती हैं उसको, लेकिन वो एनर्जी को चेंज करती है।
आपके रिलेशनशिप रिलेशनशिप भी लोगों के साथ बेटर होते नज़र आ रहे हैं, निखार आता हुआ नज़र आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि जो अच्छे हैं रिश्ते ऑलरेडी उनमें और भी बेटर होंगे। और जो अगर किसी तरह की किसी रिलेशनशिप में मिसअंडरस्टैंडिंग या कुछ ऐसी अनबन चल रही थी तो वो वहाँ पर भी बेटर होते हुए नज़र आ रहे हैं यहाँ पर रिलेशनशिप आपके अगले सात दिनों में। आपकी स्पिरिचुअलिटी में कहीं ना कहीं जो ये चेंजेस आ रही हैं, आप थोड़ा बेटर फील करोगे अपनी स्पिरिचुअल जर्नी पे और बेटर इसलिए क्योंकि आप कहीं ना कहीं यूनिवर्स पर फेथ आपका बढ़ रहा है यहाँ पर। होप बढ़ रही है कि यहाँ सब कुछ ठीक हो रहा है क्योंकि आप रिलैक्स हो रहे हो। एक्चुअल में आ, होगा तो वही जो जो होना है डिवाइन टाइमिंग पे, पर यहाँ पर आपने अपने आप के ऊपर जो चेंजेस किए हैं ना, तो इस वजह से अब आप वो डेस्परेट वाली एनर्जी में नहीं हो कि हाँ ये काम होना चाहिए, अभी होना चाहिए, तो उससे आपको छुटकारा मिलेगा। आप अपने आप को रिलैक्स कर पाओगे कि जब होगा वो देखी जाएगी और अपना चुपचाप you know surrender वाली भावना और शांति वाली, पीस वाली भावना, रिलैक्स वाली भावना, ठीक है, वो प्रेजेंट मोमेंट में रहने की एनर्जी, तो वो ये सब चीज़ें आपको एक्चुअल में आप आप ट्रांसफॉर्म हो रहे हो। बाकी तो सब कुछ वैसा ही है <laughs> पहले जैसा, लेकिन आपकी ट्रांसफॉर्मेशन की वजह से वो आप अब किसी भी चैलेंज को एज ए चैलेंज और हावी नहीं होने देते हो अपने आप के ऊपर। तो जो है बहुत अच्छी बात <laughs> रिलैक्स रहते हो और उससे आप अपनी टाइम और एनर्जी को भी सेव कर पाते हो। ओवरऑल आपके काफ़ी कुछ इम्प्रूवमेंट है यहाँ पर अगले सात दिनों में। ओवरऑल बहुत अच्छा ही रहने वाला है, बेटर रहने वाला है जो आपका ये टाइम पीरियड है अगले सात दिनों का। और यहाँ पे मुझे ये भी सुन रहा है कि जो पिछले सात दिन गए हैं उससे थोड़ा बेटर ही होगा ये अगले आने वाले सात दिन आपके। फाइनल गाइडेंस देख लेते हैं आप लोगों के लिए यहाँ पर। आपको फ्लेक्सिबल रहना है। कईयों के यहाँ पर हर तरह से you know changes आ रहे हैं अपने खाने पहने रहने, आ, ये आ, जगह में, आपके रहन सहन में, हर कईयों की हर तरह से काफ़ी सारी चेंजेस आने वाली हैं अगले 7 दिनों में। तो आपको गेट रेडी, क्योंकि जितना आप फ्लेक्सिबल होंगे और अलाउ करोगे उतना आपको इजी हो जाएगा। जितना आप वो करोगे फिर आप भागोगे दौड़ोगे, आपको टेंशन होगी चेंज से। अगर आप चेंज को अडाप्ट कर लेते हो फिर आराम से चेंज जो चीज़ें होती हैं आराम से हो जाती हैं, बैलेंस वे में और रिलैक्स वे में। जब हम लोग हाय अब ये भी करना पड़ेगा, अब ये, ये कैसे होगा, जब हम लोग इस तरह के क्वेश्चंस डाल देते हैं तो उस तरह से अपनी ही, अपने लिए ही मुश्किलें क्रिएट करते हैं, तो वो मत कीजिए। तो फ्लेक्सिबल रहिए। यहाँ पर कृष्णा बोल रहे हैं कनेक्ट होने के लिए। शायद आप कुछ जो भी क्रिया करते थे, रिचुअल्स या प्रेयर्स या मंत्रा का जाप जो भी आप किया करते थे, कुछ मिसिंग है यहाँ पर मुझे लग रहा है। सबके लिए अलग अलग होगा कि आ, कोई अगर भोग लगाया करता था वो मिस कर रहा है कृष्णा को, <laughs> कोई अगर मंत्रा का जाप करता था वो मिस कर रहा है। तो डेफिनेटली यहाँ पर आपको कृष्णा के साथ फिर से जुड़ने की ज़रूरत है, एफर्ट्स करने की ज़रूरत है। जो एफर्ट्स कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि कृष्णा कह रहे हैं कि मिसिंग है आपकी <laughs> एफर्ट्स, उनके साथ कनेक्ट होने की जो आप पहले किया करते। सबके लिए नहीं होगा ये मैसेज, और जिसके लिए होगा उसको पता लग जाएगा, ठीक है। तो ज़बरदस्ती नहीं करनी किसी भी मैसेज के साथ आपको कि हाँ नहीं मैंने तो ऐसा किया है, कुछ नहीं किया, नहीं। अगर आप आ, सबके लिए नहीं है मैसेज सिंपली। मुझे यहाँ पे मैसेज मिल रहा है, जब आप कृष्णा के साथ जुड़े रहते हो ना तो आपका हार्ट चक्रा जो है ना ओपन रहता है, तो आप ज़्यादा मूवमेंट में रहते हो, प्रेजेंट मूवमेंट में। ऑलरेडी आप इतने कंपैशनेट रहते हो खुद के लिए और औरों के लिए। जब आप थोड़ा डिस्कनेक्ट होते हो कृष्णा की एनर्जी के साथ तो आप थोड़ा you know खुद के लिए ट्रबल्स क्रिएट कर, खुद के लिए ट्रबलमेटिक बन जाते हो, कंपैशनेट से बाहर, सेल्फ लव से बाहर हो जाते हो। अगेन ये कुछ लोगों के लिए होगा यहाँ पे मैसेज, तो उस तरह से ही आप प्लीज़ रिसीव करना मैसेजेस को। तो जब आप कनेक्टेड रहते हो कृष्णा के साथ, ऑटोमेटिकली आपका हार्ट चक्रा जो भी आप करते हो, जिस तरह से भी आप कनेक्टेड रहते हो या कृष्णा को याद करते हो, तो आपका हार्ट चक्रा जो है बहुत बैलेंस रहता है। तो कनेक्टेड रहिए।
ताकि आप सेल्फ लव कंपैशनेट से भी जुड़े रहें, खुद के लिए, दूसरों के लिए काइंडनेस से भरे रहें, दयावान रहें आप, ठीक है। तो ये थे नेक्स्ट सेवन डेज़ के लिए मैसेजेस। आई होप आप लोगों के साथ रेजोनेट करें। अगर रेजोनेट करते हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें मेरे चैनल को। comment section में ज़रूर बताएं कि आपको ये रीडिंग कैसी लगी है। Thank you, thank you, thank you, thank you so much for watching and bye for now.